हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि हमारी ये क्लास सैटरडे को होने वाली थी, लेकिन किसी कारणवश ये संडे को हो रही है। तो आपको पता है कि वीकेंड में हम Static gk या फिर इम्पोर्टेंट Gk के टॉपिक्स जो भी होते हैं या करंट टॉपिक्स होते हैं उन पर डिस्कस करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Budget 2023 और 24 के बारे में, ठीक है। तो बहुत कुछ है इसमें डिस्कस करने के लिए, लेकिन हम क्या डिस्कस करेंगे अपने क्लास में, तो बस इंपॉर्टेंट पॉइंट जो भी एग्जाम के लिए, ठीक है, कि क्या-क्या खास बातें हैं वही सिर्फ जानेंगे, ज़्यादा इधर-उधर जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का क्लास। और क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ कि आपको जैसा पता हुआ कि देश हमेशा दिखाता है कि हमने यहाँ से लोन लिया, यहाँ से लोन लिया, तो ये लोन क्यों लेते हैं। हर बजट में होता है कि आपको पता होता है कि देश हमेशा लोन लेते रहता है, या फिर आपने बड़े बिजनेसमैन को देखा होगा तो वो लोग लोन पे ही काम करते हैं, इतना लाख करोड़ इतना करोड़ का लोन क्यों लेते हैं। तो मैं उसको छोटे से एकदम लेमैन लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करता हूँ, आई होप आप लोगों को समझ आएगा। तो ऐसे मान लो कि आपके पास अभी सौ रुपये है, सौ रुपये के एसेट है, ठीक है, और पाँच परसेंट का इंटरेस्ट बढ़ रहा है आपका, ठीक है, एक ईयर में आपका रेवेन्यू बढ़ जा रहा है पाँच परसेंट से, तो आपके पास एक सौ पाँच रुपये का वर्थ हो रहा है। अब पहले सौ का था और आप आपकी वर्थ एक सौ पाँच रुपये हो गई, ठीक है, ये फिक्स है कि आपकी फाइव परसेंट बढ़ रही है। और आपको कहीं से किसी ने लोन दे दिया, ठीक है, कहीं पर सस्ता मिल गया आपको, सौ रुपये आपने ले लिए लोन, ठीक है, और इंटरेस्ट कितना था, तो एक परसेंट था, ठीक है, मान लो एक परसेंट या दो परसेंट आप जो मान रहे हो, तो एक दो परसेंट था, क्योंकि आप हैवी लोन लोगे आपको कहीं भी सस्ती लोन मिल जाएगी, तो एक परसेंट लोन पे आपने पैसे ले लिए। तो अब आपका कैपिटल कितना हो गया, अब आपकी वर्थ हो गई दो सौ, और आपको पता है कि एक ईयर बाद इस पर पाँच परसेंट इंक्रीज हो जाएगा, तो नेटवर्थ अब जो हो जाएगी एक ईयर बाद वो हो जाएगी दो सौ दस। अब अगर आप चाहते हो कि इसमें से मैं सौ रुपये जो लोन था उसको चुका दूं और उस पर इंटरेस्ट बना एक परसेंट से एक रुपये, तो अगर आप एक सौ एक रुपये इसमें से निकाल दो तो आपके पास कितने बचेंगे, एक सौ नौ रुपये, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कि कहाँ आपको एक सौ पाँच था, लेकिन आपने लोन लिया तो आपके पास एक सौ नौ रुपये बचे, मतलब कि आपके पास चार रुपये एक्स्ट्रा आ रहे हैं जो कि आपके जेब में जा रहे हैं। अगर आप दिखाते हो कि पाँच परसेंट के रेट से कि मेरा सौ था मैंने एक सौ पाँच किया, तो इसलिए बड़े-बड़े बिजनेसमैन लोग लोन लेते हैं, हैवी लोन लेते हैं, उन्हें पता होता है कि हमारी वर्थ बढ़ जाएगी इतनी परसेंट से और हमें लोन कितना चुकाना है इतने परसेंट से, तो वो बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। और हम मिडिल क्लास लोग लोन लेना नहीं चाहते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि हमारी वर्थ अगर नहीं बढ़ी तो सारा पैसा गया। चलिए, तो अब समझने में आपको दिक्कत नहीं होगी आगे की चीज़ें। चलिए आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि रुपया आता कहाँ से है, ठीक है, हिंदी में भी है और इंग्लिश में मैंने दोनों लैंग्वेज में रखा है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ से रुपया आ रहा है हमारे पास, तो कहाँ से आता है, तो इनकम टैक्स से आता है, ठीक है। मान लो पंद्रह परसेंट है, सौ पर सौ परसेंट है हमारा जो भी इनकम, तो इनकम टैक्स से आता है पंद्रह percent. Borrowing and other liabilities से आता है थर्टी फोर परसेंट।
नॉन टैक्स रिसिप्ट जो होते हैं उससे छः परसेंट मान लो, नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट से भी आते हैं, कस्टम से आती है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो लगती है या फिर अदर टैक्स जो आप कोई भी सामान खरीदते हो गुड्स वगैरह तो उस पर जो टैक्स पे करते हो उससे आता है इनकम। कॉरपोरेशन टैक्स आता है, जो भी प्राइवेट कंपनी जो होती है, जो भी लाइबिलिटीज यूज करती हैं, उनके जब इनकम ज़्यादा होती है तो उनसे जो टैक्स वसूला जाता है, कर कहते हैं, ठीक है, टैक्स को, वो हो गया। यूनियन एक्साइज ड्यूटीज पे जो टैक्स लगती है, तो इन सभी जगहों से हमारे पास पैसा कलेक्ट होके आता है, ठीक है। अगर पैसा आता है तो बजट बनाते हैं, मतलब खर्च भी देते खाते हैं कि कहाँ का एक्सपेंस हुआ है, तो पैसा जो आता है वो जाता कहाँ कहाँ है, ठीक है, रुपया कहाँ जाता है तो उसको समझते हैं। तो रुपया कहाँ कहाँ जाता है, तो पेंशन पे जाता है, ठीक है। जो भी पेंशन वाले स्कीम है, जो ओल्ड एज को, ओल्ड एज वाले पीपल को जो देते हैं, ठीक है, चार सौ रुपये मिलते हैं पेमेंट पेंशन में, जिसको वृद्धा पेंशन बोलते हैं, वो सब चीज़ें उन पे जाती है। या फिर जो आप रिटायर्ड होते हैं उनको पेंशन मिलता है, उन पे जाती है खर्च। फिर होता है इंटरेस्ट पेमेंट, अभी बताया ना कि लोन जो लेते हैं बैंक से, वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से, ठीक है, जहाँ से भी लेते हैं या किसी देश कंट्रीज से लेते हैं, ठीक है, जो भी इंटरेस्ट पे लेते हैं, या फिर आम जनता से भी बहुत बार लोन लिया जाता है, ठीक है, सरकार लोन लेती है, तो उसको जो इंटरेस्ट पे करती है उस पे जाता है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम जो होती हैं, जो कि सेंट्रल स्कीम्स होते हैं, उस पर खर्च होता है। सब्सिडीज जो आपको मिलती है गैस सिलेंडर पे या फिर सोलर पे, वहाँ पे खर्च होता है। फिर से डिफेंस सेक्टर में खर्च होता है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स जो भी नए नए आती हैं स्कीम्स, उन पे खर्च होती है। Finance commission and other transfer पे खर्च होती है। State share of tax and duties, ठीक है, ये क्या होता है कि स्टेट को हम लोग कभी-कभी टैक्स रिजेम्प्ट कर देते हैं कि चलो आपको इतना टैक्स माफ कर दे, तो वो जो घाटा हुआ हमें चुकाना हुआ कहीं नहीं कहीं, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट चुकाती है, तो उस पर भी आपके पैसे जाते हैं। तो रुपया कहाँ से आता है और कहाँ जाता है आपने देख लिया चीज़ें। अब आप आगे बात करते हैं बजट के बारे में, ठीक है। तो इस बार जो था वो था विजन फॉर अमृतकाल, ठीक है, अमृतकाल के लिए विजन। तो ज़्यादातर इस पे युवा वर्ग पे ध्यान दिया गया है, ठीक है। Opportunity for citizen with focus on youth, ठीक है, जहाँ के युवा शिक्षित होंगे, योग्य होंगे, तो वहाँ वो देश अपने आप ग्रो कर जाएगा, ठीक है। ग्रोथ एंड जॉब क्रिएशन, ठीक है, रोजगार सृजन में वृद्धि करेंगे, strong and stable macro economic environment बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों पे फोकस किया गया, इन तीन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस है हमारा इस बार का बजट। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आगे क्या है कि सप्त ऋषि प्रायोरिटीज है, ठीक है, सात प्राथमिकताएं हैं, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे अमृतकाल का। तो रीचिंग द लास्ट माइल मतलब कि हमें उस जगह तक रोड को कनेक्टिविटी बनाना है जहाँ पे बहुत वास्ट एरिया है, ठीक है, जहाँ पे नहीं था पहले, गांव दराज इलाके हैं जहाँ पे रोजगार नहीं पहुँच पाती, बहुत कुछ नहीं पहुँच पाती। जब सड़क ही नहीं होगा तो आप अपने सामान को मार्केट तक बेच नहीं पाओगे, तो आपका कैपिटल ही नहीं बढ़ेगा। तो बहुत चीज़ें होती है जहाँ से वो पिछड़ जाते हैं, स्कूल्स नहीं होगी, हॉस्पिटल्स नहीं बन पाएंगी, ठीक है। यूथ पावर पे कर रहे हैं, ठीक है, यूथ पावर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थर्ड पॉइंट बात कर ले तो फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ बदलाव ला रहे हैं। ग्रीन ग्रोथ ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इन्वायरमेंट के लिए। अनलीसिंग द पोटेंशियल, तो होते हैं कि ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास पोटेंशियल है लेकिन कैपिटल नहीं है, उनके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है या फिर उनको संसाधन नहीं मिल पाते, तो उनका जो पोटेंशियल है वो बर्बाद चला जाता है। तो उनको उभारने के लिए हम लोग अनलीसिंग करेंगे पोटेंशियल, जिनके पास क्षमता है उसको उभारेंगे, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी करेंगे, इंक्लूसिव डेवलपमेंट भी करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या है। तो सबका साथ सबका विकास, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात कर ले तो एग्रीकल्चर एंड कोऑपरेटिव सेक्टर में तेजी से होगा। तो बिल्डिंग डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, तो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे, building accessible inclusive and informative solution for farmer, ताकि जो हमारे किसान मित्र हैं, किसान भाई हैं, उनको एक्सेस हो इंफॉर्मेशन का। होता है ना कि किसान होते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं होती कि आप कैसे अपने खेती को बढ़ा सकते हो, ठीक है, अपने टेक्निक से उपज बढ़ा सकते हो, तो उनके लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगी ताकि सबसे एक्सेसिबल हो, ठीक है, सब लोग एक्सेस कर पाए इसको। Setting up agriculture accelerator fund for encouraging innovative startup in rural area, ठीक है, कृषि गतिवर्धक कोष की स्थापना करना, फंड डालेंगे ताकि जो इनोवेटिव स्टार्टअप होंगी, होता है ग्रामीण क्षेत्रों में भी स्टार्टअप करते हैं बहुत लोग होते हैं, खेती में बहुत अच्छा कर जाते हैं, कम जमीन में बहुत ज़्यादा उपजाऊ उसको बनाते हैं, बहुत ज़्यादा उपज देते हैं, तो वो नए नए टेक्निक का यूज करेंगे तभी हो पाएगा ऐसा। तो उसके लिए क्या करेंगे कि फंड एलोकेट करेंगे किसानों को, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे है A N B Atmanirbhar Bharat horticulture clean plant programme to be launch, ठीक है, to boost production of high value horticultural crop, ठीक है, बागवानी स्वच्छ पौधे कार्यक्रम को भी बढ़ावा दिया जाएगा। टारगेट फंड कितना है, 20 लाख करोड़ का, ठीक है। Credit target at animal husbandry, dairy and fishery sector पे, ठीक है, पशुपालन, डेयरी कार्य और मत्स्यकी क्षेत्र में 20 लाख करोड़ रुपए का ऋण आवंटन किया जाए, ठीक है। चलिए, और अब जो मत्स्य वाला है तो उसमें एक योजना है पीएम मत्स्य, पीएम मत्स्य संपदा, संपदा योजना, ठीक है। तो इसमें हम टारगेट इन्वेस्टमेंट लेके चलें कि इसमें टारगेटेड इन्वेस्टमेंट कितना करेंगे, टारगेट इन्वेस्टमेंट है ये, तो हम इसमें 6000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, जिससे कि फिश वेंडर जो होते हैं, जो कि मछली का व्यापार करते हैं या मछुआरे होते हैं, उनको बहुत सहायता मिलेगी, ठीक है। उनके लिए मार्केट बनेंगे, नए नए मार्केट जहाँ पे वो अपने फिश को अच्छे रेट में बेच सकते हैं, उनको संसाधन मिलेंगी और उन्हें टीचिंग दिया जाएगा कि कैसे आप फिश प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो उनके लिए पीएम मत्स्य संपदा योजना लॉन्च हुआ है। और हॉर्टिकल्चर में भी हुआ, ठीक है। अगर बात कर ले हॉर्टिकल्चर में होता है ना कि प्लांट हमारे डिजीज फ्री हो, ठीक है, नहीं तो प्लांट में डिजीज आ जाएगी तो उपज कम जाती है, तो उसको डिजीज फ्री बनाने के लिए उस सेक्टर हॉर्टिकल्चर सेक्टर को बूस्ट करने के लिए हमने आउटले बनाया है। कितने का एक आउटले बना है, कितने का बना है, 2200 करोड़ रुपए का एक आउटले बना है। इतना हम इन्वेस्ट करेंगे ताकि हॉर्टिकल्चर बागबानी क्षेत्र को आगे बढ़ाए, ताकि हमारा जो पौधा होता है वो रोग मुक्त हो जाए। रोग मुक्त होगा तो अपने आप जो हमारी प्रोडक्शन होगी वो बढ़ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है making India global hub for millet, ठीक है। भारत को मिलेट का वैश्विक केंद्र बनाना है, उसके लिए हमने क्या शुरू किया है तो श्री अन्न, ठीक है। Support to be given to I I M R के द्वारा सपोर्ट दिया जाएगा हैदराबाद फॉर प्रमोटिंग रिसर्च, ठीक है। Setting up of widely available storage capacity, अब हमने अन्न तो उपजा लिया, अब उसको कहीं तो रखेंगे ना, तो उसके लिए स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है, ताकि हम अपने अन्न को वहाँ पे कलेक्ट आराम से रख पाएँ, ताकि जब बिक्री का समय आए, जब अच्छे दाम आए तब हम उसको बेच सके, तो उसके लिए भी सेटअप करेंगे स्टोरेज कैपेसिटी, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे है हेल्थ सेक्टर की बात कर ले तो हेल्थ सेक्टर में क्या क्या नया होने वाला है, तो 157 new nursing college to be establish, एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज की स्थापना होगी, ठीक है। सिकल सेल एनीमिया एक डिजीज है, उसको एलिमिनेट करने का मिशन हम लोगों ने लॉन्च किया है कि हम सिकल सेल एनीमिया को जड़ से हटा दें, अपने देश में जड़ से इसको हटा दें, ठीक है। New programme to promote research in pharmaceutical to be launch, नए नए प्रोग्राम ला रहे हैं ताकि फार्मास्यूटिकल में नए नए रिसर्च हो, ठीक है, मेडिसिन यहीं बन पाए, हमारे भारत में ही बन पाए, ताकि उसकी कॉस्ट कटिंग होगी, कॉस्ट कम होगा, ताकि हमें महँगी दवाओं से निजात मिल जाएगा। Joint public and private medical research to be encourage via select ICMR labs, ठीक है, नए नए आईसीएमआर के लैब्स बनेंगे ज्वाइंट पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर मिला के, ताकि लैब्स अगर होंगी तो ज़्यादा हमें चीज़ें उपलब्ध होंगी, हम अच्छे रिसर्च कर पाएंगे, ताकि हर जो डिजीज आ रही है नए नए डिजीज के क्योर जल्दी ढूंढ पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, यही है हिंदी में है। तो आप देख पा रहे हो कि इंक्रीज हुआ एक्सपेंडिचर हेल्थ और एजुकेशन पे कैसे है। फाइनेंशियल ईयर 2019 में 1.4 था और अब बात कर ले 2023 में 2.1 हो गया है। एजुकेशन सेक्टर में 2.8 था, अब 2.9 हो गया। तो इतने एक्सपेंडिचर बढ़ा रही है सरकार अपने एजुकेशन पे और हेल्थ सेक्टर पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट एजुकेशन एंड स्किलिंग में कहते हैं कि क्या नया आया है, तो revamped teacher training via district institute of education and training, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मतलब जिला शिक्षा और परीक्षण संस्थान का स्थापना होगा, ताकि टीचर्स को नए नए चीज सिखाया जाए, परीक्षण दिया जाए, नई जो टेक्नोलॉजी आती है, नया कुछ आता है सिलेबस में, तो उनको लो, लो स्तर पे जब सिखाएंगे तो जाकि हमें भीड़ ना हो और टीचर आसानी से सीख पाए, ठीक है। परीक्षण कर देंगे उन्हें। नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी का सेटअप करेंगे ताकि बच्चों के लिए और किशोरों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। जब डिजिटल लाइब्रेरी होगा तो आपको सारी चीज़ें वहाँ मिल जाएंगी, बुक्स के लिए नए नए खर्च नहीं करने पड़ेंगे आपको, कम दाम में आपको मिल जाएंगी। लाइब्रेरी होगी तो सारे बुक्स अवेलेबल होंगे तो आप रीड कर सकते हो डिजिटली, ठीक है। और स्टेट को भी इंकरेज किया जाएगा कि फिजिकल लाइब्रेरी बनाओ वार्ड और पंचायत लेवल पे, ताकि बच्चे वहाँ जाके पढ़ सके, ठीक है। जो बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते महंगी लाइब्रेरी पे तो वो इन सरकारी पुस्तकालयों का लाभ उठा पाएंगे, ठीक है, और स्टडी को अपने बूस्ट कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कि हमने उपलब्धियां क्या-क्या पा ली है, ठीक है, विकास में अभी तक जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट अचीवमेंट है उनकी बात कर ले तो कैश ट्रांसफर हो गया है 2.2 लाख करोड़ का ओवर 11.4 लाख करोड़ फार्मर अंडर पीएम किसान योजना के तहत 2.2 लाख करोड़ रुपए बांटे जा चुके हैं 11.4 करोड़ फार्मर्स में, ठीक है, पीएम किसान योजना के तहत। Insurance cover for 44.6 crore person under PMSBY and PMJJY के तहत इंश्योरेंस कवर कर लिया गया। कितने का? तो 44.6 करोड़ पर्सन का इंश्योरेंस हो गया है। 47.8 करोड़ पीएम जनधन बैंक अकाउंट खुल चुके हैं। 220 करोड़ कोविड वैक्सीनेशन लग चुकी है। कितने लोगों को लगी है? तो 102 करोड़ पर्सन को लग चुकी है, इतने वैक्सीन इतने व्यक्ति को लग चुकी है, ठीक है। और 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन लग चुका है। तो किसके तहत? तो उज्ज्वला कन, ठीक है, उज्ज्वला स्कीम था, उसके तहत 9.6 करोड़ लोगों तक यानी कि घरों तक, करोड़ घरों तक एलपीजी का कनेक्शन पहुंच चुका है। 11.7 करोड़ हाउस होल्ड टॉयलेट बन चुके हैं जो कि एसबीएम के द्वारा कंस्ट्रक्टेड हुए हैं, ठीक है। 9 करोड़ ड्रिंकिंग वाटर कनेक्शन आप देख पा रहे होंगे रूरल एरिया में हाउसेज तक पहुंचाया गया हर घर जल योजना के तहत, ठीक है। ये सब हमारी क्या है, उपलब्धियां हैं, ठीक है। इसको भी डिस्कस किया गया है कि हमने क्या-क्या उपलब्धियां प्राप्त कर ली हैं और क्या-क्या हमारा आगे फ्यूचर स्कोप है वो भी डिस्कस किया गया है। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो ये अंतिम छोर तक पहुंचाना है हमें, क्या है, रीचिंग द लास्ट माइल, हमने पढ़ा ना सप्तऋषि, उसी में कहा है पार्ट। तो प्रधानमंत्री PVTG development mission to be launch, ठीक है। आप सोच रहे होंगे पीवीटीजी क्या है, तो इन सबको मैंने फुल फॉर्म जो है वो लास्ट में रखा है, ठीक है। तो आप पीडीएफ से पढ़ लेना, जब क्लास वो बढ़ोगी तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक से पीडीएफ ले लेना। अगर आपको चीज़ें छोटी दिख रही होगी, हो सकता है बहुत लोग कह रहे होंगे कि सर मेरे मोबाइल में नहीं दिख पा रही है सारी चीज़ें, तो होता है कि आपकी स्क्रीन छोटी है मोबाइल की, तो सारी चीज़ें आप अभी सुनो, बाद में आप पीडीएफ से देख लेना, एक बार गो थ्रू हो जाना। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा कुछ इधर उधर का नहीं रखा है मैंने, ठीक है।
तो पीवीटीजी होता है पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, ठीक है। Financial assistance to be given for sustainable micro irrigation in drought prone region of Karnataka. जैसा आपको पता है कि कर्नाटका में बहुत जगह सुखाड़ आ जाती है, जहाँ पे वाटर की सुविधा नहीं है, वहाँ पे पानी नहीं पहुँच पा रही, इरिगेशन के लिए भी नहीं पहुँच पा रही, तो नहर नहर छोटे छोटे योजना बनाएंगे, छोटे छोटे नहर डेवलप करेंगे, आर्टिफिशियल नहर, ताकि जहाँ पे पानी का प्रॉब्लम है, पानी नहीं पहुँच पा रहा, वहाँ तक हम पानी पहुँचाएंगे ताकि हमारा इरिगेशन अच्छे से हो सके, ठीक है, ड्राउट प्रोन एरिया में। More teacher to be recruited, बहुत सारे टीचर को रिक्रूट किया जाएगा ताकि 740 एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल खोला जाए, ठीक है। और Bharat Shri to be set up for digitalisation of ancient inscription, ठीक है, जो हमारे एंशिएंट इंस्क्रिप्शन है उसको डिजिटल फॉर्म में लाना है, ठीक है, उसको डिजिटलाइजेशन करना है, तो उसके लिए हमने क्या किया, भारत श्री स्कीम लॉन्च कर दी है, ठीक है। आगे बात करते हैं। और एक चीज़ मैं बता दूं कि जो ये एकलव्य मॉडल है, इसमें हमने जो इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, रिक्रूट करना है कितने टीचर की, तो वो है 38,800 टीचर रिक्रूट होंगे, ठीक है, 740 एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में, ठीक है। और कितने बच्चों को करेंगे, तो 3.5 लाख स्टूडेंट्स। कौन से स्टूडेंट, तो ट्राइबल स्टूडेंट्स को लाभ मिलेगा, ठीक है। और आपको मेरे वीडियो का नहीं दिख पा रहा होगा तो आपको ये चीज़ pdf में मिल जाएगी, तो टेंशन मत लेना आप। चलिए, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट क्या क्या किया है, तो incentive to boost investment in infrastructure and productive capacity. हमें इंसेंटिव देंगे ताकि बूस्ट हो, हमारा इन्वेस्टमेंट भी बूस्ट हो और इंफ्रास्ट्रक्चर भी बूस्ट हो और उसका प्रोडक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो क्या होगा, ग्रोथ हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा तेजी से ग्रोथ करेगी। जब आपके काम के लिए आपको इंसेंटिव दिया जाए या आप अगर एक्स्ट्रा काम करते हो या अच्छा काम करते हो तो आपको हम इंसेंटिव दे रहे हैं कुछ, तो आप क्या करोगे कि अपने काम के प्रति बहुत डेडिकेटेड होगे और बहुत ही अच्छा काम करोगे और अच्छे से काम करोगे, प्रोडक्टिविटी बढ़ा दोगे आप, ठीक है। तो इसलिए इंसेंटिव्स भी आपको दिए जाएंगे। Increase capital investment outlay by 33.4% to 10 lakh crore, ठीक है, बढ़ा दिया गया है। पूंजीगत निवेश परिव्यय को 33.4% से बढ़ाकर 10 लाख करोड़ कर दिया गया है, ठीक है। Continuation of 50 year interest free loan to state government to incentive incentivise infrastructure investment, ठीक है। स्टेट को 50 साल के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा, ठीक है, ताकि वो इंसेंटिव दे दे के अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा पाए, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। Highest ever capital outlay of 2.4 lakh crore for railway. Railway के लिए आज तक का सबसे ज्यादा कैपिटल आउटले हुआ है, 2.4 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए जा रहे हैं रेलवे सेक्टर में, ठीक है। 100 ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब नए नए पोर्ट्स बनाए जा रहे हैं ताकि इन टू इन कनेक्टिविटी हो सारे पोर्ट्स पे, ताकि हम क्या कोल, स्टील, फर्टिलाइजर सेक्टर को भी डेवलप बूस्ट कर सके। हमको कोल एक्सपोर्ट करना हो या इंपोर्ट करना हो स्टील या फर्टिलाइजर्स, तो जब हमारे पास पोर्ट होंगे तो हम आसानी से उसको अपने देश के, के अंदर और देश के बाहर एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर पाएंगे, ठीक है। Creating urban infrastructure in tier 2 and tier 3 cities via establishment of UIDF, ठीक है। यूआईडीएफ के तहत, ठीक है, स्थापना करेंगे श्रेणी 2 और श्रेणी 3 शहर में, ठीक है, ताकि शहरी अवसंरचना का सृजन हो, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करें टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज में वाया एस्टेब्लिशमेंट ऑफ यूआईडीएफ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब बात कर लो कि आप पूछो कि सर यूआईडीएफ क्या है, ठीक है, मैंने इसको इंक्लूड कर रखा है लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ। यूआईडीएफ का मतलब होता है अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, ठीक है, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आगे हमने पढ़ा था अपना सात जो हमने सप्त ऋषि पढ़ा था उसमें क्या था, अनलीशिंग द पोटेंशियल, ठीक है, ट्रस्ट बेस्ड गवर्नेंस, ठीक है, क्षमता उभारना और आस्था आधारित सरकार हो, ठीक है। तो इसके लिए हमने क्या किया है, मेक ए आई इंडिया, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंडिया में बनाएंगे, ठीक है। तो 3 स्पेशलाइज ए आई सेंटर को सेटअप किया गया है, ठीक है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को, जहाँ पे हम ए आई डेवलप करेंगे। तो ए आई बेस्ड जब सॉल्यूशन मिलेगा एग्रीकल्चर को, हेल्थ सेक्टर को और सस्टेनेबल सिटीज को, तो और भी डेवलप हो जाएगी। जहाँ तक हमारी क्षमता नहीं है सोचने का, उसका सॉल्यूशन पाने का, तो हम ए आई की हेल्प लेंगे। ए आई की हेल्प से हमें अच्छा सॉल्यूशन मिलेगा, एग्रीकल्चर सेक्टर को कैसे बूस्ट करें, हेल्थ में क्या-क्या बदलाव लाएं, सस्टेनेबल सिटीज कैसे बनाएं, ठीक है। तो इन सब के लिए हम ए आई सेटअप करेंगे और 3 स्पेशलाइज सेंटर बनेंगे। आगे बात कर लेते हैं। आगे है national data governance policy to be introduce, ठीक है, राष्ट्रीय डेट-, डेटा शासन नीति शुरू करना है। स्टार्टअप, ठीक है, स्टार्टअप्स वगैरह इसमें होंगी एकेडमिया की। Enable access to anonymise data for research by startups and academia, ठीक है, स्टार्टअप और अकेडमिया द्वारा अनुसंधान के लिए गुमनामी आंकड़ों तक पहुंच संभव बनाना, ठीक है। जो लोग एनोनोमसली काम कर रहे हैं उन सब का भी डेटा कैप्चर करेगा। जब नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी आएगी तो बहुत लोग होते हैं जो कि हैकर्स वगैरह होते हैं, अपने डेटा को छुपा के रखते हैं। बहुत सारी डेटा जो हमसे छुपी हुई है, गुमनाम है, उनको भी हम लोग क्या कर पाएंगे, कवर कर पाएंगे, ठीक है। विवाद से विश्वास first, less stringent contract execution for MSME, ठीक है। एमएसएमई के लिए लचीला संविदा निष्पादन होगा, ठीक है। तो क्या होगा, इससे क्या पड़ेगा कि कोविड अवधि के दौरान जो प्रभावित एमएसएमई थे उनको राहत मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, विवाद से विश्वास दो, ये क्या है? तो easier and standardise settlement scheme है, ठीक है। Faster settlement of contra contractual disputes of government and government undertaking, सरकार और सरकारी उपक्रमों को के संवादित्मक विवादों का तेजी से निपटाना, ठीक है। जो भी हमारे डिस्प्यूट है, कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट्स हैं गवर्नमेंट के या गवर्नमेंट अंडरटेकिंग्स को, तो उसको फास्टर वे में सेटल करना है, ठीक है। फेज थ्री स्टार्ट करना है ई कोर्ट का, ई कोर्ट का फेज थ्री लॉन्च होगा। इसमें इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस करना है, ठीक है। कारगर न्याय प्रशासन को लागू करना है, ठीक है। ई कोर्ट होगा तो तेजी में होगा, इफेक्टिव होगा, कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन का काम होगा जस्टिस का, वो बहुत ही तेजी से हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं आगे इंटिटी डिजी लॉकर। डिजी लॉकर आपको पता है कि हम क्यों यूज करते हैं, ताकि हम अपने ऑनलाइन स्टोरेज में सिक्योर कर सके अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है। तो उसको भी बढ़ावा दिया जाएगा। Setting up hundred labs of five G service, ठीक है। अब हम फाइव जी पर स्विच कर रहे हैं तो हंड्रेड लैब्स बनेंगी, बेस्ट एप्लीकेशन डेवलपमेंट हो गया। To tap employment potential and business opportunity. Five G lab जब सेटअप होगी तो क्या होगा, यहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी, जब बिजनेस अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी तो रोजगार भी बढ़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हरित विकास, ठीक है। हरित विकास के प्रति हम लोग क्या-क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो ग्रीन ग्रोथ में क्या करेंगे, पीएम प्रणाम टू बी लॉन्च, ठीक है। पीएम प्रणाम जो इनिशिएटिव है उसको लॉन्च करेंगे। पाँच सौ नए नए waste to wealth plant setup करेंगे कि जो भी कचरा है उससे हम कैसे वेल्थ जनरेट कर सके, ठीक है। उसमें हमने किया है गोवर्धन, ठीक है, गोवर्धन स्कीम को लॉन्च किया, प्रमोट किया है। Mishti to be taken up for mangrove plantation along the coast line, ठीक है। मिष्टी स्कीम को शुरू किया है ताकि हम मैनग्रोव प्लांट को स्टेब्लिश कर, प्लांटेशन को बढ़ावा दे सके कोस्ट लाइन पे, ठीक है। अदर इनिशिएटिव्स भी बहुत सारे किए हैं। बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम हम लोग को बनाना है, ठीक है, जिससे कैपेसिटी बढ़ जाएगी चार हजार megawatt hour to be supported with viabilities gap funding, ठीक है। जो हमारे गैप आ रहा है, अगर बैटरी एनर्जी स्टोरेज होगी तो हमारा जो फ्लक्चुएट करता है इलेक्ट्रिसिटी, तो हमारे पास इतना स्टोरेज होगा तो उस गैप को फिल कर पाएंगे, ठीक है।
तो आर एस पैंतीस हजार crore for priority capital investment होगा towards energy transition and net zero objective, ठीक है। एनर्जी के ट्रांजिशन में और net zero emission, carbon emission, this emission, that जो भी पॉल्यूशन फैलाता है उसके प्रति हम लोग पैंतीस हजार करोड़ का प्रायोरिटी कैपिटल इन्वेस्टमेंट करेंगे ताकि हमें स्वच्छ और क्लीन एनर्जी मिल सके, ठीक है। ग्रीन ग्रोथ में आ रहा है ये सब। आगे बात कर लेते हैं, आगे अमृत पीढ़ी युवा शक्ति, ठीक है। अमृत पीढ़ी यूथ पावर को कैसे हम लोग इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो एक तो है नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के तहत हम लोग क्या कर रहे हैं कि सैंतालीस लाख यूथ को तीन साल के लिए स्टाइपेंड देंगे, ठीक है। उन्हें नए नए चीज़ें सिखाएंगे और जब चीज़ें सिखाएंगे तो उन्हें स्टाइपेंड के रूप में कुछ पैसे भी आवंटन करेंगे। तो उसमें हमने कितने लोगों को अभी तक किया है, तो सैंतालीस लाख यूथ का टारगेट है कि तीन साल में सैंतालीस लाख यूथ को स्टाइपेंड करके सपोर्ट करें और नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के तहत ये सब होगा। P M K V Y four point zero launch होगा, ठीक है। इसमें क्या क्या होगा, नए नए कोर्स होंगे, कोडिंग का, ए आई का, रोबोटिक्स, थ्री डी प्रिंटिंग, ये सब इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Measure to boost tourism sector, at least fifty destination to be selected through challenge mode to be developed as a complete package for domestic and foreign tourist, ठीक है। जो टूरिस्ट है उनके लिए डेस्टिनेशन, पचास ऐसे डेस्टिनेशन सेलेक्ट करेंगे जहाँ पे टूरिज्म को और भी बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है। State will be encourage to set up unity mall, ठीक है। यूनिटी मॉल सेटअप करने के लिए स्टेट को प्रोत्साहन दिया जाएगा, प्रोत्साहित किया जाएगा, ठीक है, ताकि आपका जो जीआई टैग है या फिर आपका जो लोकल हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट है उन सबको आप बेच सको, उनका बढ़ावा दे सके, ठीक है, उनका जो प्रोडक्ट है वो ज़्यादा लोगों तक एक्सेसिबल हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं वित्तीय क्षेत्र में क्या किया हमने, फाइनेंशियल सेक्टर में क्या क्या किया। तो setting up national financial information registry का किया है, महिला सम्मान बचत पात्र किया है। इसमें क्या है कि one time small saving scheme है, दो साल के लिए आप डिपॉजिट कर सकते हैं दो लाख रुपए वुमेन के लिए, ठीक है। डिपॉजिट है कि आपको दो लाख रुपए मिलेंगे। ये स्कीम है कि छोटे छोटे सेविंग्स आप कर सकते हो, ठीक है। ये महिला के लिए, महिला सम्मान बचत पात्र। बेनिफिट फॉर सीनियर सिटीजन को मिला है कि पंद्रह लाख था पहले सेविंग, अब वो बढ़ा के हो गया तीस लाख तक है, ठीक है। डिपॉजिट लिमिट है। अदर इनिशिएटिव्स भी मिले हैं, credit guarantee scheme for MSME, ठीक है। Setting up of central data processing centre, ठीक है। ये सब चीज़ आप देख लेना एक बार, आपको जब pdf मिलेगी तो आप ये सब चीज़ें एक बार देख लेना। वैसे मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यही सब है हाईलाइट, बाद बाकी ये चीज़ डिटेल में आपको देखना है तो आप एक बार पढ़ लेना इसे।
राजकोषीय प्रबंधन क्या क्या है, ठीक है। बात कर ले फिस्कल मैनेजमेंट कैसा किया गया, तो अब ये बताया कि 50 ईयर तक इंटरेस्ट फ्री लोन मिलेगा स्टेट को, और वो एक्सपेंडिचर जो आपको 2023 और 2024 के बीच में ही आपको उस फंड को क्या करना है, पूरा एक्सपेंडिचर कैपिटल स्पेंड कर देना है, खर्च कर देना है, ठीक है। और fiscal deficit of 3.5% of GSDP allowed for state, 0.5% tied to power sector reform, ठीक है। फिस्कल कंसोलिडेशन क्या है, टारगेट फिस्कल डिफिसिट हमारा कम से कम हो जाएगा 4.5%, कब से कब तक, तो 2025 से 2026 तक। ऐसा एक्सपेक्ट है कि हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है वो 4.5% के नीचे चला जाए, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आपको further simplifying personal income tax में क्या क्या सिंप्लीफाई मिला है, तो 5 लाख था पहले, ठीक है, 5 लाख से बढ़ा के रिबेट को 7 लाख कर दिया कि 7 लाख तक आपको कोई भी लोन, आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, आपके जो इनकम है 7 लाख तक अगर सालाना इनकम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। और highest surcharge rate on income above 5 crore to be reduce, ठीक है, अगर 5 करोड़ से ज़्यादा आपका इनकम था तो पहले आपको 37% टैक्स देना पड़ता था, लेकिन अब आपको सिर्फ 25% टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जिनके बहुत ज़्यादा इनकम है उनके लिए बहुत फ़ायदा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, बात नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि कितना कितना एलोकेशन हुआ है, कौन कौन मिनिस्ट्री को कितना लाख रुपए एलोकेट हुआ है इन लाख करोड़ में ये, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को 5.94 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट मिला है, ठीक है। Ministry of road transport and highway को 2.70 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट मिला है। नेक्स्ट बात करते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को 2.41 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट मिला है। Ministry of consumer affair, food and public distribution को 2.06 लाख करोड़ का मिला है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, गृह मंत्रालय को 1.96 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट के लिए मिला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें, ministry of chemical and fertiliser में 1.78 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में 1.60 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है। आगे बात कर ले, ministry of agriculture and farmer welfare के लिए 1.25 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है। मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में 1.23 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है संचार मंत्रालय में, ठीक है। आगे बात कर ले, allocation to major scheme in crore, ठीक है, मुख्य योजनाओं के लिए आवंटन क्या क्या है, पहले क्या थी और अब क्या हुई। तो 2022-23 में आप देख पा रहे हो कि 100 करोड़ था, ठीक है, कि हेल्थ सेक्टर में, फार्मास्यूटिकल के सेक्टर में, अब उसको बढ़ा के कर दिया 1250 करोड़, ठीक है। और जल जीवन मिशन में 60,000 करोड़ था पहले, अब उसको 70,000 करोड़ बढ़ा के कर दिया गया, ठीक है। आगे देख लेते हैं और क्या क्या बढ़ाया। एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में पहले जो पहले था वो 2000 करोड़ था, अब उसको बढ़ा के पाँच हजार नौ सौ करोड़ रुपए कर दिया गया है। प्रधानमंत्री आवास योजना में पहले अड़तालीस हजार करोड़ था, अब उसको बढ़ा के उनासी हजार पाँच सौ नब्बे करोड़ कर दिया गया है, ठीक है। तो काफी आप देख पा रहे हो सर्ज आया है पहले के और अभी के इन्वेस्टमेंट में, ठीक है। तो सरकार ने काफी सारा लोन लिया होगा, ठीक है। Scheme for faster adaptation and manufacturing of EV, ठीक है, ईवी के लिए कितना किया, पहले था दो हजार नौ सौ आठ करोड़, अब हो गया पाँच हजार एक सौ बहत्तर करोड़। काफी सर्ज आया, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर बहुत ज्यादा फोकस कर रही है सरकार, ठीक है। North east special infrastructure development scheme होती है, वो पहले थी एक हजार चार सौ उन्नीस करोड़, अब उसको बढ़ा के कर दिया है दो हजार चार सौ इक्यानवे करोड़। मतलब नॉर्थ ईस्ट स्पेशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफी ध्यान दे रही है सरकार की, नॉर्थ ईस्ट वाली जो स्टेट्स हैं उनको और भी अच्छे से डेवलप कर पाए, ठीक है। तो ये सब चीजें जो मैंने शॉर्ट फॉर्म जहाँ पे था तो उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया ताकि आपको दिक्कत ना हो जब आप क्लास ओवर हो। तो, तो आज के क्लास आपको कैसा लगा, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और कहीं कहीं पे हो सकता है कि मैं उतने अच्छे से चीज़ों को नहीं कर पाया हो डिस्कस, क्योंकि बहुत चीज़ें हैं इसमें डिस्कस करने के लिए और टाइम लिमिट होता है। मैं नहीं चाहता कि एग्जाम से पहले आपका टाइम ज़्यादा खाए, तो इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट वे में गया था। तो कोई बात नहीं, आप इसको एक बार pdf देख लेना तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जब तक खुद से नहीं पढ़ोगे आपको ये चीज़ें क्लियर नहीं होंगी चीज़ें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।